Hello everyone, welcome to ias point. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है धर्मनिरपेक्ष शासन के बारे में, ठीक है। तो अभी हम बात कर रहे थे यानी कि इसमें पूरा हमें समझना है कि धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर या लिंग के आधार पर किस तरीके से भेदभाव है या समानताएं हैं, इसके बारे में हमको समझना है। और इसमें हमने देखा कि लिंग के आधार पर कैसे भेदभाव होता है, कितनी समानता है, कितनी असमानता है, उसको डिटेल से समझे। देन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं धर्म, सांप्रदायिकता और राजनीति, इसके बारे में अब हम लोग इसको समझ रहे हैं। तो इस धर्म के बारे में भी कुछ बातें हम कर चुके हैं, जैसे धर्म किस तरीके से इसमें समानता है या नहीं है, कैसे सांप्रदायिकता क्या होती है, तो इन चीज़ों को हम समझ चुके हैं, ठीक है। और मैंने कल आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा था कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कितने आर्टिकल से लेकर कितने आर्टिकल तक है, ठीक है। तो आप में से सबसे पहले मैं अशोक जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी दिल से, क्योंकि वो हर एक क्वेश्चन का जवाब देते हैं। और आप लोग भी कोशिश किया करिए जो भी नहीं देते हैं, क्योंकि जवाब देंगे तो कभी सही होगा कभी गलत होगा, गलत होगा तो आपको सही बताया जाएगा और सही होगा तो अच्छी बात है, ठीक है, आपको ब्लेसिंग ही मिलेगी। तो इनमें से जो भी आपका आंसर था अशोक जी, तो इसमें था 25, ठीक है, आर्टिकल 25 आपने बताया। मैंने क्वेश्चन पूछा था धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कितने आर्टिकल से कितने आर्टिकल तक है, ठीक है। हम गलतियां यहीं पे करते हैं और आप आज आंसर दिए हो, और इसलिए आज के बाद आपको ये कभी भूलने वाला नहीं है। बस आपने बिल्कुल सही जा रहे थे, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ आपसे, तो उसमें आप सुधार लीजिएगा और बिल्कुल अपने जो कंसेप्ट है उसको क्लियर रखिएगा। मैं इसीलिए एक शब्द को 10 बार बोलती हूँ ताकि आपके सारे कंसेप्ट जो है वो क्लियर रहे, ठीक है। तो जैसे मैं लिखवाई भी थी कि आपको हमें अधिकार कितने, एक बार क्विक रिवीजन करते हैं हम यदि मौलिक अधिकारों के बारे में, तो हम बात करें कि जो हमारा पहला अधिकार यानी छह ही अधिकार हमें मिले हुए हैं, उनमें से समता का अधिकार है कितने आर्टिकल से कितने आर्टिकल तक, ठीक है। तो आप ये क्वेश्चन है कुछ ऐसे ही बनते हैं इस तरीके से कि कितने से कितने आर्टिकल तक। देन आप समता के अधिकार में भी आर्टिकल 14, 18, 16, 15 इनमें अलग अलग होता है, ठीक है। तो हम बात करें पहला जो समता का अधिकार है आर्टिकल 14 टू 18 पहला। दूसरे की बात करते हैं स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 19 टू कितना है हमारा 22, और जिसको भी पता ना हो वो अभी आप लिख लीजिएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि एक बार आपको और बताने की ये ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार जो हमारा तीसरा है, और ये कितने आर्टिकल से कितने आर्टिकल तक है, तो 23 से लेकर ये है 24 तक का, ठीक है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अभी इसके अंदर भी जो है हम उनको बताएंगे।
उसके बाद हम बात करते हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हमारा आता है आर्टिकल 25 टू 28। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हमारा आर्टिकल 25 टू 28 आता है। ओनली हम 25 की बात करते हैं तो हमें धर्म की स्वतंत्रता मिली हुई है, ठीक है। और उसके बाद हम 26 की बात करें कि आर्टिकल 26 में क्या कहा गया है, तो धर्म के प्रबंधन के बारे में कहा गया है। और तो इसको ध्यान में रखिएगा आप कि धार्मिक स्वतंत्रता जो है फंडामेंटल राइट में जो हमारा नेक्स्ट राइट है इसमें से चौथा है, तो ये धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है और ये 25 से 28 तक है, ठीक है। फिर इसको हम अलग-अलग देखेंगे कि 25 में क्या है, 26 में क्या है, 27 में क्या है, 28 में क्या है, यानी इससे ये है जैसे। और उसके बाद दो और आप लिख लीजिए, उसके बाद समझा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, हमारा जो पांचवा हमें मौलिक अधिकार मिला हुआ है, अल्पसंख्यकों को संस्कृत लिपि के संरक्षण का अधिकार और शिक्षा का अधिकार मिला हुआ है, ठीक है। कितने से कितने आर्टिकल तक का, तो जो अल्पसंख्यकों के लिए शिक्षा का अधिकार है पांचवा अधिकार हमारा है, और ये है आर्टिकल 29 से 30 तक का, ठीक है। और 30 में हमें पता था 30 से 31 का जो भी था हमारा आ, क्या था उसमें 31 का संपत्ति का अधिकार था, उसे हटा दिया गया, कई बार हम बात कर चुके हैं। हमारा आता है छठवां संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32, ठीक है। ये हमारा एक दो तीन चार पाँच छः, छः ये हमारे अधिकार हो गए। अब इनमें से अब हम बात करते हैं कि आर्टिकल 14 में क्या है, आर्टिकल 15 में क्या है, आर्टिकल 16 में क्या है, तो इसको हम अलग-अलग समझेंगे, ठीक है। कि आर्टिकल 14 में आता है कि जो भी हमारा न्याय की क्षमता है, ठीक है, और इसके बारे में भी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं, बस थोड़ा सा आपको एक समझा रही हूँ ताकि जो भूल गए हों आप तो थोड़ा कंसेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन कुछ ऐसे ही पूछता है। हमारा आर्टिकल 14 में न्याय की क्षमता है कि विधि के समक्ष सबको समान अधिकार मिलेगा। फिर आर्टिकल 15 में हम बात करते हैं कि सार्वजनिक स्थानों पर जाति, धर्म, लिंग के आधार पर किसी या वेशभूषा के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल हम 16 की बात करते हैं कि अवसर की समानता मिलेगी, चाहे कोई भी जॉब वगैरह हो, वहाँ पे भी हमें क्या होगा कि कहीं पे भी इस जाति, धर्म, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे, और आर्टिकल 17 में क्या है, अस्पृश्यता के अंत के बारे में दिया गया, अनटचेबिलिटी के बारे में। 18 में है उपाधियों का अंत, ठीक है। अब आर्टिकल 14 टू 18 आपको क्या दिखाई दे रहा है कि समानता का अधिकार, यानी समता का अधिकार हमें समता ही दिख रहा है, चाहे वो न्याय के समक्ष हो आर्टिकल 14, चाहे वो हमारे किसी भी धार्मिक स्थल या कहीं भी सार्वजनिक स्थल पर हो आर्टिकल 15। एंड हम बात करें आर्टिकल 16, चाहे वो हमारे किसी भी जॉब अवसर जो भी है उसमें हो, समानता ही बताई जा रही है इसमें कि किसी तरीके से भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 17 अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत का अंत होगा तो समानता आएगी समाज में, ठीक है। आर्टिकल 18 उपाधियों का अंत, किसी को भी कोई विशेष उपाधि नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा कि आर्टिकल 14 टू 18 समानता ही बताई जा रही है। फिर आर्टिकल 19 टू 22 ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और आपको ये रटना पड़ेगा, याद नहीं है तो रटना पड़ेगा, ठीक है। कंसेप्ट आप क्लियर रखेंगे तो बिल्कुल आपसे कभी भूलेगा नहीं, यदि नहीं है तो रटना पड़ेगा। 19 से 22 तक के अनुच्छेद की हम बात करते हैं तो 19 में हम बात करें अलग अलग करें कि बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, दल बनाने की स्वतंत्रता, यानी छह अधिकार इसमें 19 में दिए गए, ठीक है। उन्नीस सौ बीस में हम बात करते हैं कि दो सिद्ध के संरक्षण में एक गुनाह की एक ही बार सजा दी जाएगी। उसके बाद 21 आता है हमारा कि आ, मतलब गौरवपूर्ण जीवन जीने का हमें अधिकार है, ठीक है, जैसे सांस लेने, स्वच्छ पानी पीने, स्वच्छ हवा, स्वच्छ स्थान पे रहना, ये सारी चीज़ें आती हैं। उसके बाद आर्टिकल हम 22 की बात करते हैं तो निवारक विरोध गिरफ्तारी के संरक्षण में है कि मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे के अंदर आपको पेश किया जाएगा, आपको जानने का हक होगा कि आपको गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है, आपको एक वकील रखने का हक होगा। तो यहाँ आर्टिकल 22 में आ गया, यानी कि हम स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं, ठीक है। स्वतंत्रता के अधिकार में अब हमारी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, हमें कहीं भी आना जाना कुछ भी करना है, स्वतंत्रता आर्टिकल 19। आर्टिकल 20 में हम देखते हैं कि हम कुछ भी कर रहे हैं उसमें से हमें स्वतंत्रता मिलनी चाहिए कि कोई भी हमें एक बार में कोई भी एक अपराध कर रहे हैं उसकी एक ही बार हमें सजा मिलेगी। आर्टिकल 21 भी हम देखते हैं कि हमें हर एक तरीके से गौरवपूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। और उसके बाद आर्टिकल हम 22 देखते हैं कि वहाँ पे यदि हम गिरफ्तार भी होते हैं, गिरफ्तारी का कारण जानने का या कि 24 घंटे के अंदर जज के सामने पेश करने का अधिकार है हमारे पास, या जानने का या उससे बात करने का, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारे आर्टिकल है, इनको अलग-अलग, क्योंकि अब अभी मैं इसको छठों को समझाई तो काफ़ी टाइम इसी में चला जाएगा, ठीक है। तो एक जो चैनल है दिव्य एजुकेशन, उसमें मैं समझा चुकी हूँ अच्छे से, तो आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे वहाँ पे मिल जाएगा। उधर से आप लोग ये सारे आर्टिकल क्लियर कर लीजिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी एग्जाम हुए हैं आप उठा के देखिए, अभी 2020 के एग्जाम में भी पूछा गया था, जो क्वेश्चन था 60 या 61 नंबर का ऐसे कुछ क्वेश्चन था, सिक्सटी टू सेवेंटी के रेंज में ही कुछ क्वेश्चन आया था, ठीक है, नंबरिंग में। उसमें आप क्वेश्चन को देखिएगा कि जो अस्पृश्यता का अंत है, अनटचेबिलिटी का अंत है, वो पूछा गया था कि समता का अधिकार का है या शोषण के विरुद्ध अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, किसका अधिकार है। आपको पता रहेगा कि 14 टू 18 समता का अधिकार है, 17 आता है अस्पृश्यता का अंत, तो यहाँ पे ये होगा, ठीक है। तो इसलिए कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है। और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो हमारा है वो 25 से 28 तक है, बाकी 25 की अलग-अलग डिवाइड करेंगे तो धर्म की स्वतंत्रता 25, धर्म का प्रबंधन करना 26, और उसके बाद आता है 27 में कि धार्मिक संस्थाओं को दिए जाने वाले जो भी दान कर होते हैं, ऐसा नहीं हम पहली बार पढ़ रहे हैं, कई बार पढ़ चुके हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आज एक बार और आप रिवाइज कर लीजिए, जो भी चंदा वगैरह होता है इसका है। और आर्टिकल 28 की हम बात करते हैं तो राज्य द्वारा वित्त कोषी संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा का प्रतिषेध है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा आर्टिकल 25 टू 28 धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। और मैंने क्वेश्चन पूछा था कि कितने आर्टिकल से कितने आर्टिकल तक, यानी 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता हमारा आता है, ठीक है। यहाँ पे एक, एक सिंगल नहीं पूछा गया था कि धर्म की स्वतंत्रता किसमें है, पूरा ऑल ओवर धार्मिक स्वतंत्रता की हम बात कर रहे हैं, तो ये 25 से 28 में आएगा। थोड़ा ये कंसेप्ट आप क्लियर रखिएगा, वरना ये छोटी-छोटी गलतियाँ बहुत भारी पड़ जाती हैं। अब हम आते हैं अपने चैप्टर में, और जिसको भी अभी क्लियर ना हो तो प्लीज़ वो जाके जो यूट्यूब पे आप सर्च करोगे वहाँ पे दिव्य एजुकेशन करके है, ठीक है, तो इसमें आपको मिल जाएगा। इसमें हिंदी इंग्लिश ये ऐसे नाम है उसका, तो उसमें आपको पूरे आर्टिकल यानी कि जो भी हमारे थ्री सिक्सटी फाइव है या फोर हंड्रेड है, वो सारे आर्टिकल मैं करवा चुकी हूँ और बहुत डिटेल से कि किस तरीके से जो भी एक शॉर्ट नोट बनवा के कि कैसे आप कर सकते हो क्लियर, क्योंकि वो रटना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उसको रट लीजिएगा, मैं अपने फ़ायदे के लिए नहीं कह रही, आपके फ़ायदे के लिए कह रही हूँ कि रट लेंगे आपके लिए अच्छा होगा। अब आता है यहाँ पे धर्मनिरपेक्ष शासन। धर्मनिरपेक्ष का मतलब ही होता है कि पूरा जिसमें कि कोई आ, मतलब किसी ना राज्य का रोक टोक हो ना कि यहाँ पे सेंटर का, ठीक है। इसमें हम बात करें तो हमारे सांप्रदायिकता हमारे देश के लोकतंत्र के लिए एक बड़ी चुनौती रही है। हमारे संविधान में ये मैंने कल आप कल ही आपको बताया था कि सांप्रदायिकता हमारा unit seventeen GS paper third का सिलेबस में है, ठीक है। तो इसको हमें खैर पढ़ना ही आगे चल के, तो थोड़ा सा आप समझे रहिएगा। इसमें क्या बताया जा रहा है कि सांप्रदायिकता हमारे देश के लोकतंत्र के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है जिसके लिए ये सांप्रदायिकता, सांप्रदायिकता का मतलब क्या होता है आज आपको बताना, क्योंकि मैं कल बता चुकी हूँ, उसकी डिफिनेशन भी मैं लिखवा चुकी हूँ। तो आज आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है और प्लीज़ भागना नहीं है कि हम बताएंगे नहीं, आप सही बताओगे गलत बताओगे, यदि आप गलत भी बताते हो तो आपको उसका क्लियर राइट आंसर मिलेगा और हो सकता है कि दो तीन लोगों के और भी डाउट क्लियर हो जाए। तो जब आप गलतियां करेंगे तभी सीखेंगे, इसलिए बताना ज़रूर है, चाहे आपसे सही बने चाहे गलत बने। एंड आई होप कि मैं कल बता चुकी हूँ तो आप सही ही बताएंगे। अब उसके बाद आता है कि हमारे संविधान में क्या होता है, हमारे संविधान निर्माता इस चुनौती के प्रति सचेत थे, इसी कारण उन्होंने धर्मनिरपेक्ष शासन का मॉडल चुना और इसी आधार पर संविधान में अनेक प्रावधान किए गए। इनके बारे में हम पिछले साल पढ़ चुके हैं, यानी कि पहले भी हम पढ़ा चुके हैं। तो अभी मतलब इस क्लास के पहले हम जो पढ़ रहे थे उसमें हम बात कर चुके हैं इनके बारे में, धर्मनिरपेक्षता के बारे में क्या कैसे है। और उसके बाद हम बात करते हैं तो भारतीय राज्य ने किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में अंगीकार नहीं किया है। हमारा जो भारत है तो भारतीय राज्य, यहाँ पे राष्ट्र आपको कहीं नहीं मिलेगा, पूरे आप पॉलिटी पर डालोगे राष्ट्र नहीं मिलेगा, चाहे देश को ही हम राज्य कहते हैं। और राज्य का मतलब जो है वो मैं आपको कई बार समझा चुकी हूँ, और यदि नहीं भी समझ में आया होगा तो आज आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, तो फिर मैं समझाऊंगी, ठीक है, कि राज्य हम क्यों कहते हैं। हालांकि जहाँ तक मुझे पता मैं बता चुकी हूँ।
तो यहाँ पे आप बस इतना याद रखिए कि राज्य जो है तो वो एक प्रॉपरली किसी पर्टिकुलर एक स्टेट के लिए नहीं, पूरे भारत को ये डिनोट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि भारतीय राज्य ने किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में अंगीकार नहीं किया है। श्रीलंका में बौद्ध धर्म, पाकिस्तान में इस्लाम और इंग्लैंड में ईसाई धर्म का जो दर्जा रहा है, उसके विपरीत भारत का संविधान किसी धर्म का को विशेष दर्जा नहीं देता है। यानी कि इसके साथ साथ हमें क्या जानने को मिल रहा है कि श्रीलंका में बौद्ध धर्म अपनाया जाता है जब उनका संविधान बनता है, पाकिस्तान में इस्लाम धर्म को, इंग्लैंड में ईसाई धर्म को दर्जा मिलता है, लेकिन भारत में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। उसके बाद तो भारत में जब ऐसा नहीं होता तो कैसा होता है, अब यहाँ पे देखते हैं कि संविधान सभी नागरिकों और समुदायों को किसी भी धर्म का पालन करने और प्रचार करने की आज़ादी देता है। यानी कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या करता है कि प्रत्येक नागरिक को, चाहे आप हो, चाहे हम हो, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे गोरा हो, चाहे काला हो, चाहे जिस भी तरीके का वो इंसान हो, चाहे स्त्री पुरुष जो भी हो, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो उन्हें किसी भी जो भी धर्म को मानना चाहते हैं मान सकते हैं, पालन कर सकते हैं, उनका प्रचार प्रसार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इन सारी बातों को आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि UPSC डायरेक्ट ऐसे ही फैक्ट उठाता है, एनसीईआरटी इसीलिए लोग बोलते हैं पढ़ना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी से ही डायरेक्ट फैक्ट ऐसे ही उठा लिए जाते हैं सीधे सीधे, तो आप ध्यान में रखिएगा। और उसके बाद आता है कि संविधान धर्म के आधार पर किए जाने वाले किसी तरह के भेदभाव को असंवैधानिक घोषित करता है। यानी कि संविधान हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या करता है कि धर्म के आधार पर किए जाने वाले किसी तरह के भेदभाव को असंवैधानिक घोषित करता है। और उसके बाद हम बात करें कि इसके साथ ही संविधान धार्मिक समुदायों में समता यानी कि समानता सुनिश्चित करने के लिए शासन को धार्मिक मामलों में दखल देने का अधिकार देता है, जैसे यह छुआछूत की इजाज़त नहीं देता है। यानी कि कुछ ऐसा हम कह सकते हैं कि इसमें ये नहीं कि हमारा संविधान कहता है कि आप दखल दो, हम अपना धर्म मान रहे हैं और सरकार आके हमसे ज़बरदस्ती करे कि आपको इस धर्म को नहीं मानना, जो हम कह रहे हैं आप उसको उस धर्म को मानना है, ये संविधान अधिकार नहीं देता। लेकिन जब दोनों में मतभेद पैदा होने लगे तब सरकार को अधिकार है कि वो इसमें कुछ कदम उठाए। जैसे छुआछूत काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है, जब छुआछूत काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है सरकार उसके लिए आर्टिकल सेवनटीन लाती है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल सेवनटीन है अनटचेबिलिटी, ठीक है, यानी छुआछूत का अंत। और उसमें से क्या करती है कि वहाँ पे आर्टिकल सेवनटीन के आधार पे वो कह सकती है कि आप इसमें छुआछूत नहीं करोगे और जो भी कर रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अब ये जो मैं आर्टिकल सेवनटीन बताई ये किसमें आता है, समता के अधिकार में आता है या समानता के अधिकार में फोर्टीन टू एटीन आर्टिकल के अंतर्गत आता है, ठीक है।
इस तरीके से हमारे कंसेप्ट क्लियर हो गए तो फंडामेंटल राइट हमें या कि कोई भी आर्टिकल जितने भी हैं हमें भूलने वाले नहीं हैं। जल्दी से जैसे मैंने पढ़ाया आप बस उस तरीके से नोट बना के रट लेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब उसमें आते आगे आते इसमें हम कि इस हिसाब से देखें तो धर्मनिरपेक्षता कुछ पार्टियों या व्यक्तियों की एक विचारधारा भर नहीं है, यह विचार हमारे संविधान की बुनियाद है। सांप्रदायिकता भारत में सिर्फ कुछ लोगों के लिए ही एक खतरा नहीं है, यह भारत की बुनियादी अवधारणा के लिए एक चुनौती है, एक खतरा है। हमारी तरह का धर्मनिरपेक्ष संविधान जरूरी चीज़ है, पर अकेले इसी के बूते सांप्रदायिकता का मुकाबला नहीं किया जा सकता। हमें अपने दैनंदिन यानी कि जो भी हमारा रेगुलर जो भी रूटीन है जीवन में सांप्रदायिक पूर्वाग्रहों और दुष्प्रचारों का मुकाबला करना होगा तथा धर्म पर आधारित गोलबंदी का मुकाबला राजनीति के दायरे में करने की ज़रूरत है। यानी कि इसमें अभी हमें बहुत सारे कदम उठाने की ज़रूरत है। गवर्नमेंट के द्वारा समय समय पर कदम उठाए जाते हैं, लेकिन मैंने जो बताया आपको पहले भी कि कहीं ना कहीं थोड़ा इससे राजनीति जो है ज़्यादा चलती है अच्छी खासी, ठीक है। तो थोड़ा इस यही वजह भी है कि वो लोग कुछ ज़्यादा ध्यान देना नहीं चाहते, बस इतना देना चाहते कि बहुत ही गंभीर समस्या हुई तो थोड़ा चलो ठीक है टाल मटोल कर दो, उसके बाद आगे नहीं करना है। आगे जब नहीं करना क्योंकि अगली पंचवर्षीय में हमें फिर आना है और जब हम अगली पंचवर्षीय में आएंगे तो यदि सारे काम अभी कर लेंगे तो फिर क्या बताएंगे कि हम ये करेंगे वो करेंगे। इसलिए भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इसमें उन्हें उनके कदम जो है पीछे हट जाते, करना तो बहुत चाहते हैं बेचारे, उनकी भी मजबूरी होती है, ठीक है। तो हम कुछ ऐसा समझ सकते हैं। और नेता के मन में जो भी, जिसके भी मन में घृणित भावना थी, तो मैंने आपको कल बताया था कि नेता जन्मजात बुरे नहीं होते हैं, हम सब उन्हें बुरे बना देते हैं और मजबूरन जानते हैं कि पाँच साल ही रहना है, जितना करना वो कर लो, उसके बाद तो हो सकता है जनता हमको पटक दे कहीं और ले जाके, तो इसलिए वो थोड़ा अपना ही जल्दी जल्दी जेब भरने में लगा रह, लगे रहते हैं और उसके बाद ही कुछ और देखते हैं, ठीक है। अब आता है हमारा जाति और राजनीति। अभी धर्म और राजनीति के बारे में पढ़ रहे थे, अब जाति आती है हमारी, क्योंकि ये जाति भी एक बहुत बड़ा इशू है यार। मतलब धर्म तो धर्म है, धर्म के अंदर भी जातियां हैं, जातियों के अंदर भी जातियां हैं। अभी बहुत मतलब कितनी समस्याएं हैं। तो यहाँ पे क्या है कि हमने राजनीति में सामाजिक विभाजन की दो अभिव्यक्तियां देखी, इसमें एक मोटे तौर पर सकारात्मक या लाभदायक है तो दूसरी नकारात्मक या नुकसानदेह है। आइए अब अंतिम प्रमुख विभाजन यानी जाति और राजनीति की चर्चा करते हैं। इसके सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही पक्ष हैं, यानी कि जो जातिवाद है इसके सकारात्मक भी पक्ष हैं और नकारात्मक भी पहलू हैं। और यहाँ पे जाति आपका जो जातिवाद का है, भाषावाद का है, ये भी आपके आर्टिकल यहाँ पे जीएस पेपर थर्ड में आपको देखने को मिलेगा।
ठीक है। तो यहाँ से हमारा बेस कंप्लीट हो रहा है, कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं। उसके बाद जो भी हमारा फैक्ट है वो उधर हम कंप्लीट करेंगे जब जीएस पेपर थर्ड की पढ़ाई होगी। तो जब आप पढ़ेंगे उधर आप समझेंगे किस तरीके से है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अपना बेस बना, मैं इसलिए अभी से आपको इंटरलिंकिंग करके बता रही हूँ ताकि आपको फिर अचानक से लगे ना कि यार मुझे तो पता ही नहीं था इसमें था, थोड़ा ध्यान से पढ़ता, इसलिए ध्यान से पढ़िए, आगे और मिलने वाला डिटेल से, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जातिगत असमानताएं, लिंग और धर्म पर आधारित विभाजन तो दुनिया भर में है, यानी कि जो लिंग का, स्त्री पुरुष का, यहाँ पे सिर्फ एक का नहीं है, आ, ये हर एक, मतलब हम बात कर सकते हैं किसी भी हम देश में देखेंगे तो हर एक जगह पे कहीं पे भी आप ज़रा बताना तो कि जीडीपी में आ, जो भी आ, सैलरी वाले काम करते हैं, जिसको वेतन मिलता है, उनका जीडीपी में कंक्लूड किया जाता है, ठीक है। लेकिन जो महिलाएं घर पे काम करती हैं, पेमेंट लेस काम करती हैं, उनका जीडीपी में रोल क्यों नहीं है? एक परसेंट का भी उनका जीडीपी में गणना नहीं की जाती है कि ये भी क्या करती हैं कि इनका भी कुछ रोल है, जबकि उनका बहुत बड़ा रोल है पूरे विश्व को फिफ्टी परसेंट जीडीपी तो यही लोग संभाल रही है, ठीक है। तो लेकिन इनका यहाँ पे कोई भी नामो निशान नहीं रखा जाता है। तो इसकी वजह से यहाँ पे कि हम देख रहे हैं कि लिंग के आधार पर तो हम अपने देश में नहीं, हर एक देश की बात करें, चाहे वो डेवलप कंट्री हो चाहे अनडेवलप हो, कहीं पे भी हो, ठीक है। हम देखने को बिल्कुल हमें मिलेगा ही कि हर जगह पे असमानताएं हैं ही। और उसके बाद हम बात करें, और यहाँ पे असमानताओं का ऐसा मत समझिएगा कि कोई इशू है, यहाँ पे सिर्फ हमारा ईगो है, जो पेट्रियार्की है उसका ईगो है और कुछ नहीं है। क्योंकि वहाँ पे अब पहले से जिसकी सत्ता चली आ रही है वो अपने आप को नीचा देख ही नहीं पाएगा। सपोज आप मान के चलो आप क्लास में अपने स्कूल में हो, बहुत आपका हाई लेवल है, ठीक है। क्या आपका कंपटीटर एक आता है, आपको वो थोड़ा नीचे गिराता है, आपकी उससे दुश्मनी होनी तो तय है, क्योंकि आप अभी तक कक्षा में बहुत हाई लेवल के थे, कक्षा में हाई लेवल के थे, यानी फिफ्टी परसेंट भी आ रहे हैं तो फिफ्टी परसेंट तक कोई नहीं ला रहा था, तो आप ही टॉपर कहाँ है, आप ही वहाँ के बहुत अच्छे खासे लीडर कहाँ हैं, ठीक है। लेकिन जो आ गए एट्टी परसेंट वाला, नाइन्टी परसेंट वाला, वो रियल में आपसे अच्छा है, रियल में सब कुछ है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, उसे जैसे ही वो आगे बढ़ेगा हम उसे रोकने की कोशिश हर एक पहलू से करेंगे, उसे बढ़ाने की नहीं, सपोर्ट करने की नहीं। वो नया आया है, यहाँ परेशानी होगी, प्रॉब्लम्स होगी, वो कुछ नहीं, हमसे आगे ना बढ़ पाए उसके लिए हम करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हमें अपनी इज्जत, जो भी हमारा झूठा शान शौकत बना हुआ है वो बना रहे। बस पुरुषों का भी यही है कि जो भी उनका झूठी शान शौकत बनी है बनी रहे, इसके लिए वो महिलाओं को आगे नहीं बढ़ना दे बढ़ने दे रहे हैं, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है, बहुत से पुरुष हैं जो महिला संगठनों में पार्टिसिपेट करते हैं, वहाँ पे महिलाओं की हेल्प करते हैं, उनको यहाँ तक लाने में उनका भी बहुत बड़ा रोल है, इससे हम नकार नहीं सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा, आप घर में रहते हो, आप चाहते हो कि मैं बैठा हूँ, मैं लेटा हूँ, मेरी बहन खाना बना के ला दे, मम्मी ला के दे दे, मुझे ना करना पड़े कुछ भी, झाड़ू मुझे ना लगाना पड़े। ये एक बहुत शर्म की बात होती है। हम यहाँ पे सिर्फ एक ही स्टेट की नहीं, चाहे कितना भी डेवलप स्टेट हो जाए, हम सबकी बात कर रहे हैं, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे एमपी हो, चाहे यूपी हो। दक्षिण भारत में भी कुछ ऐसा ही है, वहाँ पे थोड़ा कुछ सिस्टम अलग है, थोड़ा अलग है, ठीक है, यहाँ से, इसीलिए वो ज़्यादा विकसित भी है। तो इसमें होता है हमारी जो भावना है ना, बस यही भावना लिंग के आधार पर भेदभाव बना के रखिए कि महिलाएं तो भगवान ही कमज़ोर बना के भेजता उन्हें, हम कहाँ से उन्हें महान बना सकते हैं। तो ये सारी भावनाएं हैं जो कि कहीं ना कहीं लोगों के अंदर रहती हैं, हम सब के अंदर हैं। आप एक यदि लड़के हो तो ज़रा आप खुद से सोच के देखिएगा कि घर में आपका रवैया क्या है, आपकी सिस्टर का क्या है, आपकी मदर का क्या है, आपके पापा का क्या है, आपके बब्बा जी का क्या है, और कोई लड़की है वो भी अपना देख सकती है कि आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत है, खुद से आप एहसास कर सकते हो, रियलाइज़ कर सकते हो कि क्या कंडीशन है, और खुद एनालिसिस भी कर सकते हो वजह क्या है कि मेरे अंदर इतना ईगो है, क्योंकि बचपन से ही हमारी परवरिश ऐसी हुई, लड़के को ठां ठां करने वाली गोली दी जाती है, लड़कियों को वो क्या होता है किचन सेट आता है, गुड्डे गुड़िए आते हैं, वही को खाओ सुलाओ, बस इतना ही रहता है। तो हमें वो शिक्षा बचपन से ही मिलती है और कहीं ना कहीं जब बड़े होते हैं तो वही हमारा आ, बन जाता है ना। वो होता है ना कि एक यदि चील का बच्चा, आप लोग कहानी सुने होंगे कि चील का बच्चा था, वो उड़ के मुर्गियों के झुंड में आके गिर जाता है, चील का बच्चा था, ठीक है, वहाँ पे जिसे गिद्ध शायद बोलते हैं, तो उसका बच्चा जब मुर्गियों के झुंड में आके गिर जाता है, वो उड़ना भूल जाता है, उड़ना वो भूल जाता है, जबकि किसका बच्चा था वो, गिद्ध का बच्चा था। गिद्ध को कहते हैं कोसों दूर तक दिखाई देता, कहीं कोई जानवर की डेथ होती है तो वो उसकी मतलब इतनी आंखें तेज होती हैं, इतनी ऊंचाई तक वो उड़ सकता है, वहाँ से देख सकता है कि कहाँ क्या है, कहाँ हमारा भोजन तैयार है। लेकिन जब वो बचपन में ही आके यहाँ पे क्या कर जाता है, गिर जाता है मुर्गियों के बीच में, वो उड़ना भूल जाता है कि हम समझ लेता अपने आप को कि हम मुर्गी ही हैं। उसकी शक्ति क्या हो गई, क्षीण हो गई, क्योंकि वो मान चुका है कि हम यही हैं जो ये लोग हैं। और जब एक दिन खूब सारे झुंड उड़ते हुए जाते हैं और वो गिद्ध का बच्चा पहुंचता है कि ये लोग इतनी ऊंचाई पे जा रहे हैं, हम नहीं जा सकते क्या? तो एक मुर्गी बोलती नहीं नहीं, हम नहीं उड़ सकते, इनकी जितना हमारी क्षमता नहीं है, हम वहाँ तक नहीं जा सकते। यानी जबकि वो था गिद्ध का बच्चा, लेकिन पहले से ही उससे क्या बताया गया, हम ये नहीं कर सकते हैं, हम बस यही तक है, क्योंकि मुर्गियाँ ज़्यादा ऊंचाई तक नहीं उड़ती हैं।
और वो फिर मुर्गी ही बन के रह जाता है, जबकि उसके अंदर क्वालिटी बहुत थी, उसे कोई बताने वाला नहीं था और वो गिरता ही रह गया और उसके बाद उसकी डेथ हो जाती है, कुछ नहीं कर पाता। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि किस तरीके से कंडीशन होती है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें खुद से ही एनालिसिस करिए, दूर भागने की आ, शायद गोपाल जी का क्वेश्चन था यहाँ पे कि आ, क्यों ऐसे हर एक कंट्री में महिलाओं के लिए हम देखते हैं कि हर एक उसमें चाहे वो सेक्स रेशियो हो, चाहे एजुकेशन के सेक्टर पे हो, चाहे कहीं पे हो, वो पीछे ही दिखती हैं। तो वजह यही है, आप खुद से भी एनालिसिस कर सकते हो हम क्या कर रहे हैं और आपको वजह क्लियर समझ में आ जाएगी। देन धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर भी अपना जो भी है वो कर रहे हैं, कुछ दिखावटी कर रहे हैं, कुछ रियलिटी कर रहे हैं। रियलिटी वाले चलो ठीक है चले जाओ कहीं जंगल वंगल में अपना धर्म बनाओ, लेकिन कुछ इधर है कि हम तो बनाएंगे ही, साथ में तुमको भी ले डूबेंगे, ठीक है, <laughs> तो तुमको भी बनाना पड़ेगा हमारे साथ साथ में। और फिर आता है कि पर जाति पर आधारित विभाजन सिर्फ भारतीय समाज में ही देखने को मिलता है, यानी कि जाति पर आधारित जो विभाजन है अब क्या होता है सिर्फ और सिर्फ भारतीय समाज में देखने को मिलता है, जाति पर आधारित रेगुलरिटी, ठीक है। और उसके बाद आता है कि सभी समाजों में कुछ सामाजिक असमानताएं और एक ना एक तरह का श्रम का विभाजन मौजूद होता है। अधिकतर समाजों में पेशा परिवार की एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है, लेकिन जाति व्यवस्था इसका एक अतिवादी और स्थायी रूप है। अन्य समाजों में मौजूद असमानताओं में यह, यानी कि यहाँ पे ठीक है काम तो जाता ही है एक समाज से दूसरे समाज में कि हमें क्या करना है, लेकिन ये जाति जो है वो एकदम से स्थायी रूप से परमानेंट बन गई है, ठीक है। यहाँ पे एक से स्थिर रूप से वो जाएगी, आपके साथ साथ चलेगी। और एक खास अर्थ में भिन्न है। और इसमें क्या होता है कि पेशा के वंशानुगत विभाजन की राज रीति रिवाजों की मान्यता प्राप्त है। एक जाति समूह के लोग एक या मिलते जुलते पेशों के तो होते ही हैं, साथ ही उन उन्हें एक अलग सामाजिक समुदाय के रूप में भी देखा जाता है। उसमें यानी कि उनमें आपस में ही आ, रो, बेटी रोटी अर्थात शादी और खान पान का संबंध रहता है। जैसे नेपाल और भारत के साथ रोटी और बेटी का संबंध है। कैसे है? क्योंकि नेपाल में मैं बात करूं, सीता जी कहाँ की थी? आ, सीता जी जहाँ की भी थी वहाँ क्या बोलते हैं, जनक, शायद जनकपुरी की थी, ठीक है। वो नेपाल में था और यहाँ अयोध्या भारत में था, यानी कि रोटी बेटी का संबंध, शादी होती है तो जो भी मैरिज रिलेशन बनते हैं, वैवाहिक संबंध, उसी के आधार पे इसको कहा जाता है कि ये रोटी बेटी का संबंध है नेपाल के साथ, ठीक है। आप सुने होंगे कई बार कि नेपाल के साथ हमारा इस तरीके फ्री ट्रेड वहाँ पे चलता है, कोई भी व्यापार होता है तो कोई टैक्स वगैरह नहीं होता, आने जाने का कोई वीज़ा नहीं लगता नेपाल में।
तो इसी यही वजह है कि हमारे रिश्तेदार कहलाते हैं वो, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या होता है कि एक जाति समूह के लोग जो होते हैं तो उनका अलग-अलग अपना-अपना काम होता है, अलग-अलग समुदाय होता है। रोटी बेटी का संबंध मतलब कि जो भी रिश्ते बनते हैं इन्हीं के बीच में बनते हैं। अन्य जाति समूहों में उनके बच्चों की ना तो शादी हो सकती है, ना महत्वपूर्ण पारिवारिक और सामुदायिक आयोजन में उनकी जो भी पांत में बैठकर दूसरी जाति के लोग भोजन कर सकते हैं। अब ये पांत जो आया ना, जो पंगत होती है, क्या बोलते हैं, लंगर जैसे बैठते हैं ना, आप लोग देखे होंगे कि लंगर पे बैठते हैं और कहीं कहीं बैठा के खिलाया। अब तो खैर बफर सिस्टम चल गया है, जो भी आए खाए जाए, लेकिन पहले क्या था, बैठा के खिलाया जाता था। खूब मतलब कई सारे लोग गांव के जो हैं इकट्ठे बैठ जाते थे, ज़मीन में कुछ टाट फट्टी बिछा दे बैठ जाते थे और उसके बाद कोई एक दो जितने भी चार पांच लग जाते थे और खाना परोसते थे व्यवस्थित तरीके से। खाना जब तक वो जितना लेना हो देते थे, खिलाते थे और उसके बाद बढ़िया अच्छे से स्वागत पानी करके फिर विदाई करते थे, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। और यहाँ पे जैसे जाति में ब्राह्मण हो गए, मैं हिंदू धर्म की यदि बात करती हूँ तो ब्राह्मण बहुत हाई क्वालिटी के माने जाते हैं। और ब्राह्मणों में भी यानी कि ब्राह्मण तो हो गए, पंडित हो गए, या बहुत ही मतलब हर एक जाति से उच्च कुल के हो आप, ठीक है। उसके बाद उनमें भी कई तरीके के ब्राह्मण हैं, उनमें से एक बहुत श्रेष्ठ होगा, फिर उनमें ब्राह्मण ही है, अभी अभी हम आ, अलग कास्ट में नहीं आए, अब उनमें से भी एक टॉप पे है, ठीक है, एक यहाँ पे है। अब ब्राह्मण में कई मतलब कई कैटेगरियाँ होती हैं, हम लिखते हैं पांडे, प्यासी, शुक्ला, जो भी व्हाट एवर जितनी भी जातियाँ होंगी, मिश्रा वगैरह, ये ब्राह्मण जाति बता रही हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है क्षत्रिय। क्षत्रियों में भी अलग अलग उनकी कैटेगरी होती है। कोई बोलता है हम इस कैटेगरी में शादी नहीं करते, अभी शादी के लिए ना तो और भी दिक्कत कि हम इसमें नहीं करते, इसमें नहीं करते। कई सारे आपको केस देखने को मिलते हैं कि उस धर्म की, धर्म की तो छोड़िए, एक जाति से आप दूसरे जाति में, यानी कि एक ब्राह्मण की लड़की एक शूद्र के लड़के से यदि शादी करना चाहती है, शूद्र का लड़का ब्राह्मण की लड़की से शादी करना चाहता है, तो वहाँ पे बहुत ही मतलब इम्पॉसिबल है, आपकी जान ले लेंगे लेकिन शादी नहीं करने देंगे। तो ये है जाति, जो कि देश में, हमारे देश में खासकर सबसे ज़्यादा ये हम कह सकते हैं कि ये रोग फैला हुआ है, ठीक है। और उसके बाद अब हम बात करते हैं, और यहाँ पे साथ में बैठ के तो खाना बिल्कुल दूर बैठो, थाली धुलो खाने के बाद जो भी है। और आपके अभी भी शादी ब्याह होते हैं, वहाँ पे भी यदि आ जाएं तो बोलते हैं नहीं सब धर्म नष्ट कर दिया हमारा, सब कुछ आ, उसको कर दिया। अभी भी कितने भी गवर्नमेंट कानून बना ले, लेकिन हमारी जो मेंटेलिटी है ना, जब तक सुधरेगी नहीं तो कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे मन में तो वो भरा हुआ, कानून बना के आप क्या करोगे, हम तो मानने वाले नहीं हैं, हम बाज आने वाले नहीं हैं, आप जितना भी कानून बनाना चाहे बना लो, ठीक है। और यही चल रहा है यहाँ पे। उसके बाद आता है वर्ण व्यवस्था। और ये अभी हम ऐसा नहीं है कि आप लोग पहली बार सुन रहे हो ये सारी चीज़ें, सिक्स क्लास में स्टार्टिंग में ही कुछ ऐसी बातें हमारे सामने आई थी। वर्ण व्यवस्था यहाँ पे क्या होता है कि वर्ण व्यवस्था थोड़ा सा आप समझ लीजिए क्या है।
जाति समूह का पदानुक्रम जिसमें एक जाति के लोग हर हर हाल में सामाजिक पायदान में सबसे ऊपर रहेंगे तो किसी अन्य जाति समूह के लोग क्रमानुगत यानी कि क्रमागत के रूप में उनके नीचे रहेंगे, ठीक है। अब वर्ण व्यवस्था कैसे होती है, थोड़ा सा पहले इसको समझते फिर मैं आपको समझाती हूँ। यहाँ पे क्या है कि वर्ण व्यवस्था अन्य जाति समूहों से भेदभाव और उन्हें अपने से अलग मानने की धारणा पर आधारित है और इसमें अंत्यज जातियों के साथ छुआछूत का व्यवहार, अंत्यज मतलब जिसे आप त्याग दो, ठीक है, छुआछूत का व्यवहार किया जाता था। इसकी चर्चा हमने नौवीं कक्षा में की थी और यही कारण है कि ज्योतिबा फुले, महात्मा गांधी, डॉक्टर अंबेडकर और पेरियार रामास्वामी नायकर जैसे राजनेताओं और समाज सुधारकों ने जातिगत भेदभाव से मुक्त समाज समाज व्यवस्था बनाने की बात की और उनके लिए काम किया। देन उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे इन जो महान कुछ लीडर्स थे उनके लिए काम करते हैं और इन महापुरुषों के प्रयासों और सामाजिक आर्थिक बदलावों के चलते आधुनिक भारत में जाति की संरचना और जाति व्यवस्था में भारी बदलाव आया। आर्थिक विकास, शहरीकरण यानी कि हमारा आर्थिक विकास शहरीकरण होता है, साक्षरता और शिक्षा के विकास, पेशा चुनने की आज़ादी और गांवों में जमींदारी व्यवस्था के कमज़ोर पड़ने से जाति व्यवस्था के पुराने स्वरूप और वर्ण व्यवस्था पर टिकी मानसिकता में बदलाव आ रहा है। यानी कि इसमें अभी बदलाव क्यों आ रहा है? हमारी आर्थिक व्यवस्था थोड़ी, हमारा अर्थ का जो विकास है ठीक ठाक हो रहा है, शहरीकरण हो रहा है। शहरीकरण का मतलब कि आप शहरों में, गांव के जो लोग हैं पलायन करके शहरों पे की ओर जा रहे हैं। आप बोलते हो ना, आपके बच्चों को पढ़ाना हो, आप गांव में हो तो यही बोला जाएगा कि शहर जाओ, उधर पढ़ाओ, उधर यदि रहेंगे तो बच्चे सुधर भी जाएंगे, वरना गांव में रह के तो उनका फ्यूचर बिगड़ने वाला है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो भी शहरीकरण, साक्षरता और शिक्षा के विकास, पेशा चुनने की आज़ादी और गाँवों की जमींदारी व्यवस्था के कमज़ोर पड़ने से जो जाति व्यवस्था है थोड़ा सुधर रही है। हम ये कह सकते हैं कि थोड़ा उसमें सुधार आ रहा है, मानसिकता बदल रही है। देन उसके बाद हम बात करें आगे तो इसमें क्या होता है कि शहरी इलाकों में तो अब ज़्यादातर इस बात का कोई हिसाब नहीं रखा जाता कि ट्रेन या बस में आपके साथ कौन बैठा है या रेस्तरां या होटल में आपकी मेज़ पर बैठकर खाना खा रहे हैं। आदमी की जाति क्या है, संविधान में किसी भी तरह के जातिगत भेदभाव का निषेध किया गया है। संविधान में जाति व्यवस्था से पैदा हुए अन्याय को समाप्त करने वाली नीतियों का आधार तय किया गया है। अगर सौ साल पहले का कोई व्यक्ति एक बार फिर भारत लौट कर आए तो यहाँ हुए बदलावों को देखकर वो हैरान रह जाएगा। यानी कि जो सौ साल पहले व्यक्ति था भारत में, अब वो लौट के गलती से भी धरती पे आ जाए ना, उसे भगवान से कहेगा उठा लो जल्दी, यहाँ तो सब भ्रष्टाचार मता हुआ है, मतलब यहाँ कुछ भी नहीं है जो हम बना के गए थे, जो बना के मतलब कि आ, कोई सबका अलग अलग क्राइटेरिया है, अलग अलग काम बटे हुए हैं, वही काम करना उन्हें, लेकिन यहाँ तो जिसका जो मन है वही कर रहा।
इधर से अब हमको भगवान उठा ले चलो, यानी कि वो हैरान हो जाएगा। और बहुत अच्छी बात इसमें कही गई है, हालांकि वो इम्पॉसिबल है, आ ही नहीं सकता। और गलती से अवतार भी ले लिया कि चलो हम पृथ्वी का हाल चाल ले आते हैं, काफ़ी दिन हो गए हैं। आ, किसी की यदि ऐसी इच्छा भी हुई, ललक भी हुई कि भगवान जी से रिक्वेस्ट करें कि भगवान जी काफ़ी दिन हो गए हमें आपके पास रहते हुए, एक बार हमें धरती में उतारो तो देख के आते क्या चल रहा है। तो वो आएगा भी ना तो पगला के भाग जाएगा इधर से कि यहाँ तो सब मिक्सिंग है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या चल रहा है यहाँ पे। तो वो इसीलिए अब आएगा नहीं, और भगवान से विनती करिए कि आए भी ना, ठीक है, वरना <laughs> फिर से वही जो व्यवस्था कहीं ना कहीं काफ़ी पावरफुल आ गया तो हम लोग तो पता नहीं कहाँ जाएंगे। हालांकि एलियन का है ही कि आ गए यदि तो वहाँ पे तो दुनिया में रहना मुश्किल ही होने वाला है, लेकिन वो आए ना, ठीक है। और उसके बाद है कि बहरहाल समकालीन भारत में जाति प्रथा विदा नहीं हुई है, जाति व्यवस्था के कुछ पुराने पहलू अभी भी बरकरार हैं। अभी भी ज़्यादातर लोग अपनी जाति या कबीले में ही शादी करते हैं। और हालांकि देखिए सुधार हुआ है, आप लव मैरिज कर लेते हो, आपके पेरेंट्स भी सपोर्टिव अब होने लगे हैं। और जहाँ की आर्थिक व्यवस्था बेहतर होगी ना, मैं बता दूं आपको, आपको देखने का मिलेगा जो भी जिनकी भी आर्थिक कंडीशन यानी कि इकोनॉमिकली कंडीशन बेटर है, काफ़ी बेटर है, उनके लिए ये जाति वाति कोई मायने नहीं रखता है। लेकिन जिनकी ना ये मिडिल क्लास वाले जो होते हैं, जिनकी ना तो आर्थिक व्यवस्था अच्छी है, ना तो उनकी सामाजिक स्थिति भी ज़्यादा बेटर है, सारा कुछ इन्हीं के कंधे पे रखा हुआ, सारा बोझ इन्हीं को ढोना है, सब चीज़ें इन्हीं को। जो तो गरीब है, अच्छा खासा गरीब है, उसको तो कोई वो फ़र्क नहीं पड़ता, जो अच्छा खासा अमीर है उसे भी ज़्यादा कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि गरीबों से खाने को ही नहीं, जाति पाति तो बाद की बात है, ठीक है। जब पेट भरेगा उसके बाद हम देखेंगे हम किस जाति के हैं, आ, लेकिन उससे पहले तो हमें भोजन चाहिए। लेकिन जो सबसे अमीर है उसे भी तो ठीक है, हमें इतना टाइम ही नहीं कौन किस जाति का क्या कर रहा, उससे हमें मतलब नहीं, ठीक है। लेकिन जो मिडिल क्लास वाले हैं, सारा चीज़ इन्हीं के है, सारा आंदोलन इन्हीं को करना है, सारे काम इन्हीं को करना है, सारी दकियानूसी बातें इन्हीं को करनी है, सब कुछ इन्हीं को ही मेंटेन करना, काफ़ी जिम्मेदारियां लेके बैठे हैं लोग, ठीक है। और इन्हीं पे ही ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगी यदि आप बहुत अच्छे खासे हाई लेवल की फैमिली से बिलोंग करते हो ना, जहाँ पे इकोनॉमिकली कंडीशन बेटर हो, वहाँ पे बहुत ही रेयर ऐसा देखने को मिलेगा कि ये दकियानूसी चलती होगी। वरना ठीक है, बेटा ने बोला मम्मी या पापा मैं इससे प्यार करता हूँ, ठीक है बेटा देख लेंगे घर द्वार जो भी है, आ, चलो ठीक है शादी कर देते हैं, करते हो प्यार तो शादी तो कहीं करनी है, ठीक है। तो उनका ये फंडा रहता है, भैया ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, जो भी है आप देख लीजिए, अच्छी बात है कर लो। तो अब सुधार हो रहा है और शहरीकरण इसका एक मेन रीज़न है कि वहाँ जा रहे हैं, लोगों का जो माइंड है वो थोड़ा डेवलप हो रहा है, विकसित हो रहा है, जागरूक हो रहे हैं लोग, पेरेंट्स भी थोड़ा अवेयर हो रहे हैं सारी चीज़ों को देख के कि मानेंगे तो ठीक है, नहीं तो फिर भगा ले जाएंगे, उससे क्या फ़ायदा, हमारी इज्जत तो और डूबनी है, नाक वाक सब कट जानी है, तो इससे अच्छा कि मान ही लेते हैं। लेकिन ये मिडिल क्लास वाले कभी मानते नहीं हैं, ठीक है। मैं इनकी बुराई नहीं कर रही हूँ, लेकिन ये सच्चाई है कि ये लोग ना मानते नहीं, मार डालेंगे तो मार डालेंगे, लेकिन अपनी बिटिया या लड़के की शादी उधर करने वाले नहीं हैं। चाहे तुम प्यार इतना करते हो कि राधा कृष्ण से भी नहीं किए होंगे, लेकिन वो तुम्हें मिलने नहीं देंगे।
तो इसलिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसीलिए बताया गया कि हम नहीं कह सकते कि मतलब पूर्ण रूप से विदा ले गया है, लेकिन थोड़ा बहुत हाँ सुधार हुआ है। और जबकि उसमें बात करते हैं तो इस पर संवैधानिक प्रावधान के बावजूद छुआछूत की प्रथा अभी पूरी तरह समाप्त नहीं हुई है और जाति व्यवस्था के अंतर्गत सदियों से कुछ समूहों को लाभ लाभ की स्थिति में तो कुछ समूहों को दबाकर रखा गया है। इसका प्रभाव सदियों बाद आज तक नजर आता है। जिन जातियों में पहले से ही पढ़ाई लिखाई का चलन मौजूद था और जिनकी शिक्षा पर पकड़ थी, आधुनिक शिक्षा व्यवस्था में भी उन्हीं का बोलबाला है। जिन जातियों को पहले शिक्षा से वंचित रखा जाता था, उनके सदस्य अभी भी स्वाभाविक तौर पर पिछड़े हुए हैं। यही कारण है कि शहरी मध्यम वर्ग में अग्रणी जाति के लोगों का अनुपात असामान्य रूप से काफ़ी ज़्यादा है और जाति और आर्थिक हैसियत में काफ़ी निकट, यानी कि इसमें जाति भी है और आर्थिक हैसियत में हम बात करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी निकटता भी देखने को मिलती है और यानी कि इसके संबंध भी है या जातिगत असमानताएँ जो भी है वो देखने को हमें मिलती हैं कई तरीके से। और राजनीति में जाति, थोड़ा इसको भी देखेंगे क्योंकि राजनीति में तो खैर ये मुद्दा बना के ही चलते हैं, धर्म का, जाति का, लिंग का, इनका ये सब कुछ बहुत बड़ा मुद्दा होता है, बहुत बड़ा इनके लिए ये मतलब प्रॉफिट वाला होता है, ठीक है। क्योंकि इसी के आधार पे तो ये वो इलेक्शन जीतते हैं, सत्ता पे आते हैं। तो इस पे भी हम देखेंगे क्या कैसे है, देन इसको कल ख़त्म करेंगे। और थोड़ा सा ये जो जाति व्यवस्था का था पीरियड, यहाँ पे हम इसको बनाए ऐसे, इसमें सबसे टॉप पे आप बैठा दो ब्राह्मण को, ठीक है। हिंदू धर्म में बात करें, पहले इस तरीके से धर्म बढ़ते थे काम के आधार पर, क्योंकि ये पूजा पाठ करते थे, थोड़ा बहुत पढ़ना लिखना जानते थे और ये अपना ब्राह्मण बन गए, उच्च सर्वश्रेष्ठ बन गए, ठीक है। उसके बाद क्षत्रिय आ गए, ठीक है, युद्ध वगैरह करना जानते थे, राज्य करना जानते थे, क्षत्रिय हो गए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें वैश्य हो गए, जो भी अपना व्यापार वगैरह करते थे, और ये हो गए शूद्र, ठीक है। यहाँ सबसे नीचे इधर आ गए शूद्र, और शूद्र के बाद भी एक अभी हाल फिलहाल की जो जाति जन्मी है अन्य पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग जिसे आप बोलते हो, महात्मा गांधी जी ने जिसे हरिजन वर्ड दिया था। हरिजन का मतलब क्या होता है, आज हम हरिजन सुनते ही ना हमारे अंदर आता है S C S T O B C, लेकिन ये गलत है। हम हरिजन का मतलब होता है हरि के लोग, भगवान के लोग, ठीक है, भगवान के द्वारा बनाए गए वो भी लोग हैं, इसीलिए उन्होंने अपनी हरिजन पत्रिका भी लिखी थी, हरिजन वर्ड भी दिया था। लेकिन आज हम हरि का आप अलग अलग संधि विच्छेद करोगे तो यही आएगा ना, हरि प्लस जन। लेकिन हम जैसे ही सुनते हैं हरिजन, हमारे अंदर वही S C S T O B C आता है कि नहीं यही है, जबकि ये नहीं, हरि मतलब भगवान गांधी जी का जो मेन मोटो था वो ये नहीं था, वरना वो सुधार क्यों ही करते।
उनका तो मेन मोटो बिल्कुल भी ये नहीं था कि ये होना चाहिए इसका वर्ड, लेकिन आज तो खैर इसी को बना के रखे हैं। तो उसमें से ये सारी बातें हैं, इनका ये जो भी हमारा ये पीरियडिक है इसको आप देख लीजिए कि किस तरीके से है, ठीक है, कि यहाँ पे टॉप पे कौन बैठा है, फिर उसके नीचे कौन बैठा है, फिर उसके और इनका काम भी है, अलग अलग काम के आधार पे ही बांटा गया था कि ब्राह्मण पूजा पाठ करेंगे, क्षत्रिय युद्ध करेंगे, राज्य करेंगे, वैश्य जो हैं व्यापार करेंगे, व्यापारी होंगे, शूद्र जो है वो इनके नीचे के होंगे, ठीक है, जो भी इनका वो साफ सफाई वाला जो भी काम होता है अलग तरीके से वो करेंगे। और हम सिक्स क्लास में भी पढ़े थे कि कुम्हार का बेटा सिर्फ कुम्हार मतलब मिट्टी के बर्तन बनाने का ही काम कर सकता है। तो उस आधार मतलब कि जाति बनाई गई थी काम के आधार पे, अपने अपने काम को अपनी अपनी सुविधा के अनुसार वो लोग जो कुछ ज़्यादा ही महान थे कुछ ज़्यादा ही बना लिए, और जो कुछ थोड़ा कम थे चलो ठीक है जो भी चल रहा है चलने दो, कुछ इस तरीके से था। लेकिन जब समय बदलता है, परिस्थितियाँ बदलती हैं, तो हमें भी बदलना ज़रूरी होता है और बदलना चाहिए समय के साथ साथ। और आज भी ये जाति की वजह से आज इतने आ, मतलब कि लड़कों को मार दिया जाता है, लड़कियों को मार दिया जाता है। ज़्यादा आपको हमें ये जाति व्यवस्था देखने को कम मिलती है, ठीक है, खाने पीने में तो ठीक है नहीं भी खाओगे चल जाएगा, लेकिन जब ये लव का सिस्टम आता है, लड़के लड़कियों की शादी की बात आती है, बहुत ज़्यादा इसकी मतलब तह तक जाते हैं लोग। खैर मुझे तो इतना कुछ पता नहीं, आइडिया नहीं है, लेकिन इसमें जाते हैं कि ये उस जाति का है, उस गोत्र का है, उस धर्म का है, पता नहीं क्या क्या निकाल के रखते हैं, ठीक है। खैर आप लोग ज़्यादा मत जानिएगा, क्योंकि यहाँ पे यदि आप नहीं जानोगे अपने बच्चों को क्या बताओगे, ठीक है बेटा जो कर रहे हो खुश रहो, आनंद रहो, मस्त रहो, क्योंकि आने वाले समय में ऐसा ही है, यहाँ पूछने वाला भी कोई नहीं होने वाला। हम तो अभी थोड़ा सिंसियर हैं, हम लोग अपने पेरेंट्स की बात तो मान ही लेते हैं कि चलो ठीक है मम्मी पापा गुस्सा होंगे या अच्छा नहीं समझते, हमें नहीं करना चाहिए, लेकिन हमारे बच्चे होंगे कहेंगे मम्मी हमने ये कर लिया, देख लो पूजा करनी हो तो करके अंदर बुलाओ, नहीं तो हम खुद ही आ जाएंगे, या कि कुछ ऐसे ही होगा तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, मजबूरन है एक्सेप्ट ही करना पड़ेगा, क्या करेंगे। तो इसलिए ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा ध्यान में रखनी है, इतना भी रूढ़वादी नहीं बन जाना है जिसमें कि अपने बच्चों का, अपने घर वालों का, अपने समाज का नुकसान हो, ठीक है। यदि आप इज्जत से मान जाते हो तो ठीक है, हम चेंज भी कर सकते हैं कुछ भी, अपने अंदर की बात है, लेकिन नहीं मानते हो तो जान जाए कि उसके अलावा कुछ होगा भी नहीं। तो इसलिए ये सारी बातें हमें समझ के चलनी पड़ेगी। अब थोड़ा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कल ही पढ़ेंगे ये सारी चीज़ों को, और आप लोग थोड़ा उसको जो आर्टिकल है कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है, चाहे जहाँ से भी करिए, वहाँ से जो यदि वो चैनल आपको नहीं मिल रहा जो मैंने आपको नाम बताया तो वो नहीं भी मिल रहा, जहाँ से भी आपको मिल रहा हो, चाहे आपको के पास यदि मैं बात करूं, क्योंकि वहाँ पे मैंने शॉर्ट नोट में बनवाया है तो शायद आपके लिए ईजी होगा, इसलिए मैंने बताया, नहीं तो आपको कई सारे यूट्यूब में ही वीडियो मिल जाएंगे, या तो आपको गूगल पे ही मिल जाएगा, या तो आपको लक्ष्मीकांत पे मिल जाएगा, जहाँ से भी आपको मिले उसको क्लियर कर लेना है आर्टिकल हमारे, ठीक है। तो अच्छे तरीके से, ताकि वो कंप्लीट हो जाए बेहतर तरीके से, जितने भी हैं रटे होने चाहिए, क्योंकि वो क्वेश्चन में आते हैं। सो ऑल द बेस्ट, जय हिंद, मिलते हैं फिर।